Hello friends, welcome back to my channel. मैं खुशीमा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आशा करती हूँ मेरे सभी भाई बहन, सभी दोस्त बहुत अच्छे हो, अपने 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 काम में, जो gardening के काम करते हो वो अपने काम में, जो दूसरे काम करते हो वो अपने काम में बहुत बिज़ी हो और खुश हो। इसी बात के साथ अपनी वीडियो शुरू करती हूँ। तो फ्रेंड्स देखो, ये है मेरा ajwain का प्लांट। तो आप देख सकते हो कितनी हेल्दी और ग्रीन हो गई है। इसकी वीडियो मैंने शायद दो महीने पहले डाला था कि how to grow this ajwain plant. तो इसकी, इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया था, तो इसकी वीडियो मैंने डाला था जब इसको कटिंग से मैंने ग्रो किया था। तो आज आप देख सकते हो इसकी कटिंग कितनी हेल्दी, आप देखो कितनी हेल्दी और एकदम बहुत ही हेल्दी ग्रीनी और क्या बहुत ऐसे टच करने से भी बहुत अच्छा लगता है और बहुत अच्छी एक खुशबू निकलती है, ठीक है। तो इसको ग्रो करना भी बहुत ही ईजी है, इसकी वीडियो मैंने डाल चुकी हूँ मेरे चैनल पे। तो आज बात करूँगी कि इस प्लांट को हमें क्यों लगाना चाहिए, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, इसको हम एज ए इस, इस पर जो शीड आती है उसको हम अपनी कुकिंग में यूज़ करते हैं और बहुत ही अच्छी एक खुशबू देती है। और आप इसकी जो लीफ है उसको भी, इसकी भी बहुत सारे गुण हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप कह सकते हो कि ये पूरा जो प्लांट है ये एक औषधीय प्लांट है, एक मेडिसिनल प्लांट है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और इसको आप, इसलिए आप इसको घर पे लगा सकते हो, अपनी गार्डन पे ऐड कर सकते हो और गार्डन को आप एक एवरग्रीन लुक भी देती है, प्यारा सा लुक भी देती है आपके गार्डन से। इसकी ऐसे टच करने से ही बहुत अच्छी एक खुशबू निकलती है। तो इसको आप अपने गार्डन पे ऐड कर सकते हो। तो आज आती हूँ कि आप इसको अपने गार्डन पे क्यों लगाओगे, इसके क्या क्या हेल्दी बेनिफिट्स है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, पहला तो है कि इसकी जो पत्तियाँ है या फिर इसकी जो शीड्स है उसको अगर आप खाओ हर रोज़ तो आपकी जो डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। अगर आप हर रोज़ ही खाओ, आपको डायबिटीज़ नहीं है फिर भी आप हर रोज़ ही खाते हो तो आपको कभी ये प्रॉब्लम होगी ही नहीं। ये एक बहुत ही अच्छी औषधीय प्लांट है और औषधीय गुणों से भरपूर इसकी पत्तियाँ है, इसकी शीड है, तो इसलिए आप इसको खा सकते हो। इसकी पत्तियों के रस निकाल के खा सकते हो या फिर इसको शीट को पाउडर बना के खा सकते हो, इसको भिगो कर भी खा सकते हो। और नंबर टू है कि आप इसको अगर खाते हो तो आपकी जो पेट की जितनी सारी प्रॉब्लम होती है, जैसे कि गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम होती है और एसिडिटी होती है, कब्ज़ होती है, जो पाइल्स की प्रॉब्लम होती है, उन सभी प्रॉब्लम से ये, ये, ये जो पत्तियाँ देख रहे हो ये आपको रिलीफ कर देती है, रिलीफ कराती है। क्योंकि ये जो देखो आप इसकी जो पत्तियाँ देखो कितनी मोटी मोटी है और बहुत सारी औषधीय गुण से भरा है। तो आप इसकी जो लीफ है इसकी रस निकाल के खा सकते हो और अगर आप चाहो तो आप खाली पेट सुबह को आप एक पत्ती को तोड़ के धो के अच्छी तरह आप चबा लो, इससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। इससे भी आपकी जो गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। और नंबर थ्री है आपकी मुंह की जो प्रॉब्लम होती है। कभी कभी क्या होता है, हम जितना भी ब्रश कर ले हमारे मुंह में बदबू होती है और ऐसे बहुत बुरा भी लगता है जब ऐसी हालत होती है, ऐसी मुंह से ऐसी बैड स्मेल निकले। तो ये आपके मुंह के अंदर की जो मुंह के मुंह के अंदर जो बदबू होती है, कभी कभी तो मुंह की जो बदबू होती है वो पेट की प्रॉब्लम के कारण होती है और कभी कभी ऐसी ही हो जाती है, ठीक है। तो इसको भी ये पत्ती अगर आप खाते हो हर रोज़ सुबह खाली पेट तो आपको इस समस्या से भी आपको छुटकारा दिलाता है ये ajwain की प्लांट। और फिर है इसकी रस अगर आप हर रोज़ खाते हो, जिनको मोटापे की प्रॉब्लम है, जिनको मोटापे की प्रॉब्लम है उनकी प्रॉब्लम भी धीरे धीरे उसकी उनकी जो वेट है वो लॉस होने लगती है। तो इसलिए ये पत्तियाँ बहुत ही हेल्दी है, मेडिसिनल गुणों से भरपूर है, इसलिए आप इसको लगा सकते हो। और सबसे मेन बात है, इतनी अच्छी एक प्लांट आप बहुत ही इजी तरीके से इसको ग्रो कर सकते हो। मैंने मेरे और एक वीडियो पे दिखाया था कि इस प्लांट को आप कैसे ग्रो कर सकते हो, फिर भी मैं आज फिर से आपको बता देती हूँ कि इसको ग्रो करना बहुत ही इजी है। देखो ये एक सकुलेंट टाइप की जो प्लांट है, ये इसको पानी बहुत ही कम लगती है, इसको आप कहीं भी लगा दो अच्छी तरह ग्रो कर जाती है। और सबसे ज़्यादा ये अच्छा होता है जो सेमी शेडी एरिया है वहाँ। अगर एकदम डायरेक्ट सनलाइट पड़ती हो तो क्या होता है, इसकी जो ये जो देखो आप थोड़ी सी थोड़ी येलो हो जाती है। तो आप इसको जहाँ लगभग दो तीन घंटे की धूप लगती हो, डायरेक्ट सनलाइट पड़ती हो, वहाँ आप इसको लगा दो, अच्छी तरह ग्रो कर जाती है। और वैसे तो इसकी इतनी देखभाल नहीं करना पड़ता, इसकी न्यूट्रिशन की जो रिक्वायरमेंट है वो भी उतना ज़्यादा नहीं है। थोड़ी थोड़ी पानी देती हूँ और जब दूसरे प्लांट के लिए खली का पानी खोलती हूँ तो थोड़ी सी दे देती हूँ। देखो इससे ये पत्तियाँ कितनी अच्छी ग्रीन और आप देख सकते हो कितनी प्यारी है, ठीक है। तो इसको आप लगा सकते हो। देखो फ्रेंड्स, मैंने इसको एक थर्मोकॉल के बॉक्स पे लगाया हुआ है और अभी बारिश है तो देखो बहुत सारी ऐसी अननेसेसरी जो ग्रासेस होती है वो उठा हुआ है। तो आप हमेशा ही कोशिश करना कि आपकी जो पॉट की जो ग्रासेस होती है इसको आप साफ़ करना, ठीक है। वरना ये क्या होता है, ये बड़ा हो जाता है और आपकी जो मेन मेन जो प्लांट आपने लगाया वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है। इसलिए आप कोशिश करना कि आपकी जो जिस स्पॉट पे भी आप लगाते हो उस स्पॉट को आप साफ़ रखो। देखो हमारी यहाँ बारिश हो रही है तो इसकी मैं सफाई कर दे कर करती हूँ, लेकिन दो दिन बाद बाद ही ऐसी ग्रासेस निकल आती है तो इसको मैं फेंक देती हूँ। देखो इधर से एक छोटा सा कोलियस का बेबी प्लांट भी निकल आया है।
तो ऐसे आप इसको लगा सकते हो। इसको आप पॉट पे लगा सकते हो, किसी भी यूजलेस डब्बा जो होती है उस पर भी आप इसको लगा सकते हो। कहीं भी इस, आप इसको लगा दो, कैसे भी लगा दो, ये अच्छी तरह ग्रो कर जाती है। तो इस पर ध्यान रखने वाली बात है क्योंकि ये बिलोंग करती है सैकुलेंट टाइप की प्लांट से। तो देखो फ्रेंड्स, इसकी जो स्टेम है इस पर पानी से एकदम भरा हुआ है, तो इस पर अगर ज़्यादा पानी जम जाए, ज़्यादा ज़्यादा पानी आप इस पर दो तो यह क्या होता है, ये गलने लगती है। इसलिए आप जहाँ भी लगाओ, एक वेल ड्रेनेज होल वाला पॉट हो, डब्बे पे लगाओ तो फिर उस पर रख, एक आप बहुत अच्छी एक होल बना लो। पॉट पे हो तो तो कोई बात ही नहीं, होल तो रहती है। तो ऐसे होल वाले जगह पॉट पे आप लगाओ, उस पर gardening soil, normal gardening soil पे थोड़ा सा अगर आप चाहो तो थोड़ी सी गोबर मिट्टी देके आप इसको लगा दो, अच्छी तरह ग्रो कर लेती है। जहाँ दो तीन घंटे की धूप लगती हो यही काफ़ी है। पानी हर रोज़ देने की ज़रूरत नहीं होती है। जब आपको लगे कि इसकी मिट्टी बहुत ड्राई हो चुकी है तभी आप इस पर पानी दो, वरना इस पर पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि आपको बताया कि सेकुलेंट टाइप की प्लांट से बिलोंग करती है तो इसको पानी उतना ज़्यादा नहीं चाहिए। और इस पर हाँ, न्यूट्रिशन आप क्या करोगे, अगर आपको आपके पास समय हो या फिर आप दूसरे प्लांट के लिए घोलते हो खली का पानी या फिर कोई भी फर्टिलाइज़र, तो आप इस पर दे सकते हो। इस पर शीट भी निकलती है, ठीक है। इस पर जो फूल आते हैं उस पर से शीट आती है, तो वही ajwain होती है, वही हम अपनी कुकिंग में यूज़ करते हैं, खाने में यूज़ करते हैं। तो आप क्या करोगे, अगर आपके प्लांट को लॉन्ग लास्टिंग करना चाहते हो, जब इस पर शीट निकल आए तो आप इसको ऐसे यहाँ से तोड़ देना। और, और तोड़ने से क्या होता है, बुशी भी होगी प्लांट, और जो शीट निकले निकल आएगी तो इसकी जो लाइफ साइकिल है, अगर आप शीट को निकाल दोगे, टूट, इसको तोड़ दोगे तो इसकी लाइफ साइकिल लंबी हो जाएगी। इसलिए आप इसकी जो यहाँ से जो शीट निकलेगी उसको आप तोड़ देना, ठीक है। कुछ ऐसी छोटी मोटी कुछ ऐसी बातों का अगर आप ध्यान रखोगे तो आपकी जो ajwain की प्लांट है बहुत अच्छी तरह ग्रो करेगी और आपकी बहुत फ़ायदेमंद भी रहेगी आपके लिए। आप इसके फ़ायदे भी ले सकते हो। और क्योंकि नेचर पे हाँ, भगवान ने सब कुछ दे रखा है, सभी रोगों की दवाई भी दे रखी है, हमको सिर्फ ज़रूरत है उसको जानने की, पहचानने की और इसको यूज़ करने की, ठीक है। तो इससे आप कर सकते हो, इससे अपनी लाइफ में इसको यूज़ कर सकते हो, अपनी डेली रूटीन में आप इसको यूज़ कर सकते हो। हर सुबह खाली पेट आप इसको खा सकते हो, कोई भी झंझट नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ एक पत्तियों को आप चबा लो, ठीक है, एक या दो पत्ती को चबा लो, इससे इससे आपको कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। तो आप इसको लगा सकते हो अपने गार्डन में, ऐसे एक अच्छी प्लांट ऐड कर सकते हो। तो इसी बात के साथ अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। अगर किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुँच सके। इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। अच्छे रहिए, खुश रहिए और ऐसे ही एक प्यारा सा नन्हा सा मुन्ना सा एक गार्डन बनाइए, मेरी वीडियोज़ को देखिए। Thank you.